स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग बच्चों, कल हमारे द्वारा सिक्स चैप्टर स्टार्ट कर दिया गया था। आज हम उसमें आगे बढ़ते हैं। हमारे द्वारा विश्व में पाई जाने वाली वनस्पतियों का अध्ययन किया जा रहा है। इसके अंतर्गत उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन का हमने कल अध्ययन किया था। आज हम उसी में आगे बढ़ते हुए पेज नंबर फोर्टी वन पर पढ़ रहे हैं। उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन। उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वनों को मानसूनी वन कहते हैं, जो भारत में, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में और मध्य अमेरिका के बड़े हिस्से में पाए जाते हैं। चित्र 6.4 ये देखो आप, ये आपके मानसूनी वन या उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वनों का चित्र है। इन क्षेत्रों में मौसमी परिवर्तन होते रहते हैं। आपने भारत के संदर्भ में देखा होगा, सर्दी, गर्मी और बरसात के मौसम अलग-अलग दिखाई देते हैं। इसी के आधार पर रबी, खरीफ और जायद की फसलें यहाँ पर तैयार होती हैं। जल संरक्षित रखने के लिए शुष्क मौसम में यहाँ के वृक्ष पत्तियों को झाड़ देते हैं। इन वनों में पाए जाने वाले वृक्ष दृढ़ काष्ठ, मतलब दृढ़ से मतलब होता है कठोर, काष्ठ होती है लकड़ी, कठोर लकड़ी की वृक्षों में साल, सागवान, नीम और शीशम है। दृढ़ काष्ठ वृक्ष फर्नीचर बनाने के, यातायात एवं निर्माण सामग्री बनाने के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं। इन प्रदेशों में आमतौर पर पाए जाने वाले जानवर हैं बाघ, शेर, हाथी, गोल्डन लंगूर, बंदर आदि। अब हमारे द्वारा इसके बाद आपके शीतोष्ण सदाबहार वन का अध्ययन किया जाएगा। देखो बच्चों, यहाँ पर ये जो आपके दे रखा था बाघ, शेर, हाथी, गोल्डन लंगूर और बंदर, चित्र 6.5 आपके साइड में बना हुआ है जिसमें बाघ का चित्र है। चित्र 6.6 दे रखा है जिसमें गोल्डन लंगूर का चित्र है और चित्र 6.8 दे रखा है आपके जिसमें आपके हाथी का चित्र दिया हुआ है। 6.7 के अंदर आपके शीतोष्ण सदाबहार वनों का चित्र दिया गया है। हम शीतोष्ण सदाबहार वनों को पढ़ रहे हैं बच्चों। इसके अंतर्गत शीतोष्ण सदाबहार वन मध्य अक्षांश के तटीय प्रदेशों में पाए जाते हैं। ये सामान्यतः महाद्वीप, महाद्वीपों के पूर्वी किनारों पर पाए जाते हैं, जैसे दक्षिण पूर्व अमेरिका, दक्षिण चीन, दक्षिण पूर्वी ब्राजील। यहाँ पर बाज, चीड़, यूकेलिप्टस जैसे दृढ़ और मुलायम दोनों प्रकार के पेड़ पाए जाते हैं। यहाँ की जो पेड़ों की लकड़ी होती है बच्चों, वो कठोर भी हो सकती है और मनो मुलायम भी हो सकती है। दोनों प्रकार के वन यहाँ पर पाए जाते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं।
पेज नंबर फोर्टी टू निकाल लीजिए अपना। इसमें आपके शीतोष्ण पर्णपाती वनों के बारे में बताया गया है। उच्च अक्षांश की ओर बढ़ने पर, जैसे जैसे हम आगे के अक्षांशों ध्रुवों की ओर बढ़ते हैं, अधिक शीतोष्ण पर्णपाती वन मिलते हैं। चित्र 6.11 को ध्यान से देखो। देखो स्पेस आपको दिखाई दे रही है, ऊपर की जो बनावट है उससे धूप छन छन के धरातल तक आती हुई दिखाई दे रही है बच्चों। इस तरह के शीतोष्ण पर्णपाती वन होते हैं, इनकी पत्तियां जो होती हैं उनकी बनावट, ये सब चीज़ें अपन पढ़ते हैं। ये उत्तर पूर्वी अमेरिका, चीन, न्यूजीलैंड, चिली और पश्चिमी यूरोप के तटीय प्रदेशों में पाए जाते हैं। ये अपनी पत्तियां शुष्क मौसम में झाड़ देते हैं। यहाँ पाए जाने वाले पेड़ हैं बांज, ऐश, बीच आदि। हिरण, लोमड़ी, भेड़िए यहाँ के आम जानवर हैं। आम जानवर मतलब मुख्यतः ये जानवर यहाँ पर पाए जाते हैं। फिजेंट और मोनाल जैसे पक्षी भी यहाँ पर पाए जाते हैं। दोनों पक्षियों का चित्र आपके 6.9 और 6.10 के अंतर्गत आपके दिया हुआ है बच्चों। अब हमारे द्वारा भूमध्य सागरीय वनस्पति का अध्ययन किया जाएगा। आप जान चुके हैं कि महाद्वीपों के पूर्व एवं उत्तर पूर्वी किनारों के अधिकांश भाग शीतोष्ण सदाबहार और पर्णपाती पेड़ों से ढके हुए हैं। महाद्वीपों के पश्चिमी एवं दक्षिण पश्चिमी किनारे भिन्न भिन्न हैं। यहाँ भूमध्य सागरीय वनस्पति पाई जाती है। चित्र 6.12 के अंतर्गत आपके ये दिया हुआ है, जिसमें अंगूर के बाग दिए हुए हैं। अंगूर एक प्रकार की बेल होती है बच्चों, और इस ये जो है हमारे कहाँ पर पाई जाती है? भूमध्य सागरीय वन क्षेत्रों में पाई जाती है। यह अधिकतर यूरोप, अफ्रीका और एशिया के भूमध्य सागर के समीप वाले प्रदेशों में पाई जाती है, इसलिए इसका यह नाम पड़ा है। ये वनस्पतियाँ भूमध्य सागर के बाहरी प्रदेशों जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया, दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका, दक्षिण पश्चिमी दक्षिणी अमेरिका एवं दक्षिण पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में भी पाई जाती है। इन प्रदेशों में गर्म, शुष्क, ग्रीष्म एवं वर्षा वाली मृदु शीत ऋतुएं भी होती हैं। इन क्षेत्रों में आमतौर पर संतरा, अंजीर, जैतून और अंगूर जैसे नींबू वंश स्ट्रेस के फल पैदा किए जाते हैं, क्योंकि लोगों ने अपनी इच्छा अनुसार कृषि करने के लिए यहाँ की वन, प्राकृतिक वनस्पति को हटा दिया। यहाँ वन्य जीवन कम पाया जाता है। इसे पहले वाले पेज के अंदर बच्चों आपके एक बॉक्स सा बना हुआ था जिस पर कुछ जानकारियाँ दे रखी हैं, उसे मैं पढ़ रही हूँ। फिर से आप पेज नंबर फोर्टी टू पर जाकर पढ़ना या देखना। ये जो बॉक्स बना हुआ है इसको पढ़ रही हूँ। भूमध्य सागरीय वृक्ष शुष्क ग्रीष्म ऋतु में स्वयं को ढाल लेते हैं। उनकी मोटी छाल एवं पत्तियाँ वाष्पोत्सर्जन को रोक देती हैं। और भूमध्य दूसरा दे रखा है, भूमध्य सागरीय प्रदेश को फलों की कृषि के कारण विश्व का फलोद्यान भी कहा जाता है। आगे हम बढ़ रहे हैं बच्चों इसमें शंकुधारी वन। शंकुधारी वन उत्तरी गोलार्ध के उच्च अक्षांशों जो 50 डिग्री से 70 डिग्री के बीच में, बीच का एरिया है पृथ्वी का, में भव्य शंकुधारी वन पाए जाते हैं। चित्र छः पॉइंट तेरह को आप ध्यान से देखें तो इस चित्र के अंदर आपको ये लंबे लंबे वृक्ष और शंकु का आकार लिए हुए, ऊपर से बिल्कुल पतले से और नीचे से थोड़े चौड़े, जैसे पिरामिड का शेप होता है, शंकु का शेप होता है, उस तरह के दिखाई देते हैं। इन्हें टैगा भी कहते हैं। टैगा प्रदेश के नाम से ये प्रसिद्ध है क्षेत्र। ये वन अधिक ऊंचाइयों पर भी पाए जाते हैं। इन्हीं वृक्षों को सलीमा ने हिमालय में प्रचुर मात्रा में देखा था। ये लंबे नरम काष्ठ वाले सदाबहार वृक्ष होते हैं। इन वृक्षों में काष्ठ का उपयोग लुगदी बनाने के लिए किया जाता है। लुगदी बच्चों अखबार कागज इसकी बनाई जाती है, इसे लुगदी, जो सामान्यतः तथा अखबारी कागज बनाने के काम में आती है। नरम काष्ठ का उपयोग माचिस और पैकिंग के लिए भी बक्से बनाने में किया जाता है। चीड़, देवदार आदि इन वनों में मुख्यतः पेड़ हैं। यहाँ सामान्यतः रजत, लोमड़ी, मिंक, ध्रुवीय भालू जैसे जानवर पाए जाते हैं। अब बच्चों यहाँ पर एक शब्द आया था टैगा। टैगा का क्या अर्थ होता है? शुद्ध या अनछुआ। और भी कुछ बातें हैं। अपने आसपास के नरम तथा दृढ़ काष्ठ से बनी वस्तुओं पर ध्यान दें। आपके है ना, आप जिन वस्तुओं को यूज़ करते हैं लकड़ी की, उन्हें ध्यान से देखें कौन सी ज़्यादा कठोर है, गिरने पर टूटती नहीं है। और कुछ लक, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं लकड़ी की बनी हुई जो आसानी से टूट जाती हैं, बहुत आसानी से वो खराब हो जाती हैं। तो मुलायम और काष्ठ वस्तुओं को ध्यान दें। अब हम आगे बढ़ रहे हैं बच्चों, घास स्थल। घास स्थल सेकंड नंबर की हमारी वनस्पति थी। पहले नंबर पे वन थे। वन में आपने पाँच प्रकार पढ़े हैं, पाँच या छह प्रकार पढ़े हैं। पहले नंबर पे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, दूसरे में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, तीसरे के अंदर शीतोष्ण सदाबहार वन, चौथे में शीतोष्ण पर्णपाती वन, पांचवे में भूमध्य सागरीय वनस्पति और छठे में शंकुधारी वनों का अध्ययन किया है। अब हम घास स्थलों पर जाते हैं। उष्णकटिबंधीय घास स्थल, ये वन भूमध्य रेखा के, भूमध्य रेखा विषुवत रेखा को कहते हैं बच्चों, भूमध्य रेखा के किसी भी तरफ उग जाते हैं और भूमध्य रेखा के दोनों ओर से उष्ण कटिबंध क्षेत्रों तक फैले रहते हैं। चित्र छः पॉइंट चौदह में आपको दिखाई दे रहा है घास के मैदान। यहाँ वनस्पति निम्न से मध्य वर्षा वाले क्षेत्रों में पैदा होती है। यह घास काफ़ी ऊँची, लगभग तीन से चार मीटर की ऊंचाई तक बढ़ जाती है। अफ्रीका का सवाना घास स्थल, ये नोट कर लो लाइन, अफ्रीका का सवाना घास स्थल इसी प्रकार का है। सामान्य रूप से ये उष्णकटिबंधीय घास स्थल में हाथी, जेब्रा, जिराफ, हिरण, तेंदुआ आदि जानवर पाए जाते हैं। ये बच्चों एक तो है ना उदाहरण के तौर पर घास, उष्णकटिबंधीय घास स्थल कहाँ पाया जाता है? अफ्रीका में सवाना घास के स्थल। सवाना कहाँ है? अफ्रीका के अंदर। और इसमें कौन, इनकी ऊंचाई क्या है घास की? तीन से चार मीटर तक। और इनमें पाए जाने वाले जानवर हाथी, जेब्रा, जिराफ, हिरण, तेंदुए आदि होते हैं। अब हम पढ़ रहे हैं शीतोष्ण घास के स्थल। ये मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों और महाद्वीपों के भीतरी भागों में पाए जाते हैं। यहाँ की घास आमतौर पर छोटी एवं पौष्टिक होती है। शीतोष्ण प्रदेशों में सामान्यतः जंगली भैंस, वायरस, बाइसन सॉरी बाइसन, एंटीलोप पाए जाते हैं। नेक्स्ट आपके दे रखी है बच्चों कटीली झाड़ियाँ। कटीली झाड़ियाँ अपने रेगिस्तान में आपके द्वारा देखी गई हैं। शुष्क रेगिस्तानी जैसे प्रदेशों में ये पाई जाती हैं। उष्णकटिबंधीय रेगिस्तान महाद्वीपों के पश्चिमी किनारों पर पाए जाते हैं। जो हमारे महाद्वीप है ना, चाहे एशिया है, अफ्रीका है, अमेरिका है, उत्तरी अमेरिका है, दक्षिण अमेरिका है, और पे इनके जो पश्चिमी क्षेत्र हैं वहाँ पर ही लगभग आपके ये मरुस्थल पाए जाते हैं। तीव्र गर्मी एवं बहुत कम वर्षा के कारण यहाँ वनस्पतियों की कमी रहती है। विश्व के मानचित्र पर रेगिस्तानी प्रदेश को चिन्हित करें। क्या आप भारत के बड़े रेगिस्तान का नाम बता सकते हैं? रेगिस्तान के कुछ जानवरों के नाम बताएँ जिन्हें आप पहले जान चुके हैं। हमारे तो रेगिस्तान, राजस्थान में भी रेगिस्तान पाया जाता है बच्चों, बहुत बड़ा एरिया रेगिस्तानी क्षेत्र का है। यहाँ का मुख्य जानवर क्या है हमारे यहाँ पर? ऊँट। ऊँट को रेगिस्तान का जहाज भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं अपन। यदि आप ध्रुवीय प्रदेश में जाएंगे तो वह स्थान आपको अत्यधिक ठंडा मिलेगा। यहाँ बहुत ही सीमित प्राकृतिक वनस्पति मिलती है। यहाँ केवल काई, लाइकेन और छोटी झाड़ियाँ पाई जाती हैं। ये अल्पकालिक ग्रीष्म ऋतु के दौरान विकसित होती हैं। इन्हें टुंड्रा प्रकार की वनस्पति कहते हैं। ध्रुवीय क्षेत्रों में पाई जाने वाली वनस्पति का क्या नाम है? टुंड्रा वनस्पति। और इसकी विशेषता क्या है कि ये काई, लाइकेन और छोटी झाड़ियों के रूप में पाई जाती हैं। जो जब वहाँ पर धूप निकलती है, ग्रीष्म ऋतु होती है, तब इसका जमाव होता ही है, ये दिखाई देती हैं कुछ कुछ एरिए में। ये वनस्पतियाँ यूरोप में, एशिया एवं उत्तरी अमेरिका के ध्रुवीय प्रदेशों में पाई जाती है। यहाँ के जानवरों के शरीर पर मोटा फर या मोटी चमड़ी पाई जाती है जो उन्हें ठंडी जलवायु में सुरक्षित रखती है। यहाँ पर पाए जाने वाले प्रमुख जानवर सील, वॉलरस, कस्तूरी वेल, ध्रुवीय उल्लू, ध्रुवीय भालू और बर्फीली लोमड़ी होते हैं। बच्चों, ये नीचे आपके वॉलरस, ध्रुवीय भालू और आपके सील के चित्र भी बने हुए हैं, ध्यान से देखना बच्चों। आगे बढ़ते हैं वो अपन। सलीमा के पिता ने उसे कुछ घने वनों के चित्र भी दिखाए। कुछ चित्रों में सलीमा ने देखा कि लोग वृक्षों को काटकर वनों को साफ कर रहे हैं। उसके पिता ने बताया कि स्थानीय लोग कृषि और आवास के लिए स्थान चाहते हैं, इसलिए उन्होंने वनों को साफ कर दिया है। सलीमा सोचने लगी, अगर वनों को साफ कर दिया गया तो वन्य जीव कहाँ जाएंगे? क्या वे पुनः वैसे ही बन पाएंगे? अगर लोग इसी प्रकार से पेड़ों को काटते रहेंगे तो भविष्य में पर्याप्त ऑक्सीजन, जलवाष्प, लकड़ी, फल, मेवे आदि क्या मिल पाएंगे? क्या आप सलीमा से सहमत हैं? आपने अपने दोस्तों के साथ वनस्पति और प्राणी जगत की विविधता में हो रही कमी पर चर्चा करें। इनके संरक्षण के बारे में कुछ सुझाव दें। बच्चों, वर्तमान के अंदर हमारे विश्व में, हमारी पृथ्वी पर से बहुत सारी प्रजातियां, चाहे वनस्पति की हो चाहे जीव जंतुओं की हो, प्रलुप्त हो गई हैं। हमारे इसका मुख्य उत्तरदायी कारण मानव की अर्थ मानव के क्रियाकलाप हैं। जैसे वनों की कटाई करने से पेड़ों की प्रजातियां, वनस्पतियों की प्रजातियां फिनिश हुई हैं।
ऐसे ही उन वनों में रहने वाले लोगों, जानवरों की भी प्रजातियाँ समाप्ति के समाप्त हो गई हैं और समाप्ति के कगार पर हैं। मानव के क्रियाकलापों के अंदर बढ़ता हुआ औद्योगिकरण, बढ़ता हुआ शहरीकरण बहुत अधिक उत्तरदायी है। मानव ने अपने डेवलपमेंट के लिए जिस प्रकार से संसाधनों का अंधाधुंध प्रयोग किया है, उससे इन प्रजातियों को खतरा हो गया है। एक चार्ट सा बना हुआ है आपके ये फोर्टी फोर पेज पर साइड में, क्या आप जानते हैं? विभिन्न प्रदेशों में घास स्थल विभिन्न नामों से जाने जाते हैं। उष्णकटिबंधीय और फिर घास स्थल के नाम। पूर्वी अफ्रीका में सवाना पाया जाता है, ब्राज़ील में कंपोस्ट पाया जाता है, वेनेजुएला में लानोस पाया जाता है। शीतोष्ण कटिबंधीय घास स्थल के अंतर्गत अर्जेंटीना में पेम्पास पाया जाता है, उत्तरी अमेरिका में प्रेरी पाया जाता है, दक्षिण अफ्रीका में बेल्ड पाया जाता है, मध्य एशिया में स्टेपी नाम से पाया जाता है और ऑस्ट्रेलिया में डाल नाम से पाया, डान नाम से पाया जाता है। ये चार्ट बच्चों आपको कॉपी में बनाना भी है। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Okay, thank you.